यह सब नसुरुल्ला के मरने से बहुत दुखी है वो महभूब मुफ्ती ने परचार रोका है लेकिन मातम इन सब के यहां भी है इस सब इस समय दुखी है इनका बस चले तो यह सब इसराइल पर हमला कर गए हिजबुल्ला के संग एक फॉर्टी सेवन लेके मैदान में पूच जाएं कि बेताव हैं परिशान हैं हिजबुल्ला पर टेक हुआ नसुरुल्ला मारा गया तो यह इनका नेचुरल करनक्शन है और देखे भारत के ग्रहमंत्री आधरणिये अमिर्शाह जी को इस वक्त राहुल गांधी जी पर हमला नहीं करना चाहिए क्यों हमास की बरवादी को लेके भी राहुल जी काफी दुखी है पीछे लेकिन अब जब हिजबुल्ला पर इस्राइल ने हमला किया तो उससे वो बहुत आहत है तो राहुल गांधी जी के उपर हमला करना ठीक नहीं जहां तक सवाल है क्योंकि हमारे भारत की परंपरा रही है ज उनको दुख होता है तो जो दुखी होता उस पर हमला नहीं किया जाता है जहां तक सवाल है नवरात्र का तो निश्चीति रूप से माभगवती की करपा से हरियाना की जनता के अच्छे भविश और उज्वल भविश की कामना करते हुए मेरा पूरा विश्वास है क्या कॉंग्रेस पाइटी का चुना बहुत अच्छा चला है हुड़ा जी की वज़े से लेकिन तिन चार दिन अभी और है राहूल गांदी जी दो चार बार अगर हमाँ चले गए तो सब ठीक कर देंगे सब मुड़ा जी की मेहनत को बरवात करने में कोई कसर नहीं छोड़ेंग नाव है नवरात्र में वोटिंग है और नवरात्र में रिजल्ट है तो मा भगवती महिसासुर मर्दनी कही जाती है तो जो लोग सनातन को मिटाने की बात करते हैं जो लोग राम का विरोध करते हैं भगवती का विरोध करते हैं शक्ती का विरोध करते हैं देवी का जम्बू में थे मलिका अरजुन खडगे जी की अभी जो उम्र है वो 82-83 साल है हम भगवान से प्रार्थना करते थे कि वो लंबी उम्र उनकी हो दिरगाईू हों अब उन्होंने कहा है मैं जब तक मोदी को नहीं हटाऊँगा तब तक नहीं मरूंगा तो हम तो भगवान से प्रार्थना करते हैं कि हे भगवान खडगे जी को सौ साल से भी ज़्यादे लंबी उमर दे ताकि इस देश को 2047 तक मेरिंद मोदी जैसा प्रदान मंतरी मिलता रहे है पीडिपी की चीफ हैं महववा मुफ्ती उल्लक कुले कर उन्होंने आज अपना परचार अभिहान रोक दिया वो कह रहे हैं कि इस पर वो कहीना की दुखी ते इसलिए परचार अभिहान पर रोक लगा दिया गया क्युक्ता परचार से न कि बाटे की शो slipping होएं आज कंग्रेस पारिटी के बड़े नेता हो या मिंशनल कॉंफरेंस या समाजवादी पारटी हो ला विपक्स के Copcha के जितने भी बड़े बड़े नेता हैthe bड़े बड़ी पारटीयां है ऐए hang चाहिं टी यह सब नसुरल्या की मरने से बहुत दुखी है वो महभूब मुफ्ती ने परचार रोका है लेकिन मातम इन सब के यहां भी है इस सब इस समय दुखी है इनका बस चले तो यह सब इसराइल पर हमला कर दें इनका बस नहीं चल रहा है और देखिए भारत के ग्रहमंतरी आदरण यह अमिर्शाह जी को इस वक्त रहुल गांदी जी पर हमला नहीं करना चाहिए क्योंकि रहुल गांदी जी हिजबुल्ला पर जो हमला हुआ है उसकी वजह से बहुत दुखी है इस समय हमास की बरवादी को लेके भी रहुल जी काफी दुखी है पीछे लेकिन अब जब क्योंकि हमारे भारत की परंपरा रही है जो आदमी दुखी होता है नजदी की लोगों का अगर बरवादी का समाचार मिलता है तो नैचुरली है जो उनको दुख होता है तो जो दुखी होता है उस पर हमला नहीं किया जाता है जहां तक सवाल है नजरात्र का तो निश्ची करते हुए मेरा पूरा विश्वास है कि मा भगवती की करपा हरी राणा की जनता पर बनी रहेगी कि कॉंग्रेस पाइटी का चुना बहुत अच्छा चला है हुड़ा जी की वज़े से तेकिन तीन चार दिन अभी और है राहुल गांदी जी दो चार बार अगर हमाँ चले तो लगता है कि बीजेपी के नेत्रुत के काम हुआ है विटास के वांपर लेकिन नवरात्र में चुनाव है नवरात्र में वोटिंग है और नवरात्र में ही रिजल्ट है तो मा भगवती महिसासुर मर्दनी कही जाती है तो जो लोग सनातन को मिटाने की बात करते हैं जो लोग राम का विरोध करते हैं, भगवती का विरोध करते हैं, शक्ती का विरोध करते हैं, देवी का विरोध करते हैं, तो मुझे नहीं लगता कि मा की किरपा उन पर होगी जम्मू में थे मलिका अरजुन खड़गे जी की अभी जो उम्र है वो 82-83 साल है हम भगवान से प्राथना करते थे कि वो लंबी उम्र उनकी हो दिरगाई हूँ अब उन्होंने कहा है मैं जब तक मोदी को नहीं हटाऊँगा तब तक नहीं मरूँगा तो हम तो भगवान से प्राथना करते हैं कि हे भगवान खड़गे जी को सौ साल से भी जादे लंबी उम्र देता कि इस देश को 2047 तक मेरेंद मोदी जैसा प्रदान मंतरी मिलता रहे है पीडिपी की चीफ हैं महववा मुफ्ती उल्ला कुले कर उन्होंने आज अपना परचार अभिहान रोक दिया वो कह रहे हैं कि इस पर वो कहिना के दुख्री ते इसलिए परचार अभिहान पर रोक लगा दिया गया या महववा मुफ्ती हों या कौंग्रेस पारिटी के बड़े नेता हों या निशनल कॉनफरिंस हो या समाझवादी पारिटी हो या विपक्स के जितने भी बड़े बड़े नेता हैं बड़ी पाइटियां है, चाहे टी-म-सी हो, डी-म-क हो, यह सब नसुरल्ला के मरने से बहुत दुखी है, वो महभूब मुफ्ती ने परचार रोका है, लेकिन मातम इन सब के यहां भी है, इस सब इस समय दुखी है, इनका बस चले तो यह सब इसराइल पर हमला कर दे, इनका बस नहीं चल रहा है, वरना यह हमास के संग, हिजबुल्ला के संग, एक फर्टी-सेवन लेके मैदान में कूच जाएं, यह बेताव है, परिशान है, हिजबुल्ला पे टेक हुआ, नसुरुल्ला मारा गया, तो यह इनका नेचुरल कनेक्शन है, कि रावन के बनसज, राम का विरूद तो करेंगे न, जो राम का विरूद करेंगे, संग रावन का विरूद करेंगे, उसे वो आगे बढ़ाएंगे, रावन की सेना में जितने लोग हैं रावन की सेना में जितने लोग थे वो तो स्वते ही राम का विरोध करते थे ना इविवीशन को छोड़के तो यह परंपरा चली आ रही है तो जो राम को गाली देगा, सनातन को गाली देगा, सनातन को बुरा भला कहेगा उसको तो बदुन्नती मिल्ला सुबावी कै